Hello friends, आज मैं आपके साथ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के शॉर्ट क्वेश्चन की एक और वीडियो लेके आया हूँ। टॉपिक का नाम है what do you mean by vicious circle of poverty. Vicious circle of poverty क्या होता है, इसको डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले बता दूं कि इस चैप्टर के सारे शॉर्ट क्वेश्चन के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। It means that underdeveloped economy is one having low per capita income. Overall इसका मतलब ये है कि जो Underdeveloped Economy है उसकी काफी लो पर कैपिटा इनकम होती है। On account of low per capita income, on the one hand the capacity of the people to save is low. क्योंकि लो पर कैपिटा इनकम होती है तो लोगों के पास पैसे नहीं होते, सेविंग्स नहीं कर पाते। And on the other hand the demand for goods is low. तो अगर उनके पास पैसे नहीं होंगे, पर कैपिटा इनकम लो होंगे, एक तो सेविंग नहीं कर पाएंगे, दूसरा गुड्स भी खरीद नहीं पाएंगे, डिमांड भी कम होगी। Because of the low savings the amount of investment is low and because of low demand there is less inducement to invest in physical and human capital. तो सिंपल वर्ड्स में <coughs> अगर वो सेविंग कम करेंगे तो बैंकों में पैसे कम जाएंगे तो इन्वेस्टमेंट्स कम होंगी, ठीक है ना। लोन्स बैंक कम दे पाएंगे तो इन्वेस्टमेंट कम होगी। ऑन the other hand अगर डिमांड कम होगी तो कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा। कौन सा प्रोड्यूसर वो चीज़ बनाना चाहेगा जिसकी डिमांड कम है, तो इन्वेस्टमेंट्स तो अपने आप ही कम होंगी। As a result of it productivity of labour is low. जब लेबर वो सामान खरीद ही नहीं पाएगा, डिमांड नहीं कर पाएगा, तो उसकी प्रोडक्टिविटी भी लो रहेगी, उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लो रहेगा। ऊपर से जब इन्वेस्टर मशीनों पे इन्वेस्ट ही नहीं करेगा क्योंकि डिमांड काफ़ी कम है, तो भी तो उसकी एफिशिएंसी या प्रोडक्टिविटी लो रहेगी। On account of low productivity of labour, क्योंकि लेबर की प्रोडक्टिविटी कम है, इन फैक्टर्स की वजह से लो पर कैपिटा इनकम, जो पर कैपिटा इनकम होगी वो लो होगी। Thus vicious circle of poverty moves on. तो इस तरीके से Vicious Circle Of Poverty आगे चलती रहेगी। इसलिए गरीब देश गरीब ही रहता है, समझ के बात, जब तक वो बिग पुश ना करे या ह्यूज इन्वेस्टमेंट ना करे। <clears throat> I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो please like, share and subscribe. इस चैप्टर के सारे शॉर्ट क्वेश्चन के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Take care, bye bye.